Hey guys, I am Jyotika Chauhan and welcome back to my channel. So दोस्तों, आज के वीडियो में हम सीखेंगे कि हम हमारी ड्राई नेल पेंट को फिर से रीयूज़ कैसे कर सकते हैं, यानी कि जो नेल पेंट हमारी सूख गई है उसको हम फिर से सही कैसे कर सकते हैं, वो भी 5 तरीक़ों से। बड़े ही इजी एंड आसान तरीके हैं जिससे कि हम हमारे नेल पेंट को फिर से सही कर सकते हैं। सो आप देख सकते हैं कि हमारी नेल पेंट बिल्कुल पूरी तरीके से सूख गई है एंड अब आप देख सकते हैं कि बेचारी कितनी सूख चुकी है पूरी नेल पेंट एंड इसका ब्रश भी पूरा चिपक चुका है। तो सबसे पहले हमें सिंपली पहला तरीका यही है कि हमें हमारी सारी नेल पेंट्स जो भी सूखी हुई है उनको सही करने के लिए सिंपली सबसे पहले हमें गैस पे किसी बर्तन को चढ़ाना है और कम से कम 1 से 2 गिलास पानी डालना है। जिस इतना पानी डालना है कि हमारी जो भी नेल पेंट्स है अच्छे से इसमें डिप हो जाए। एंड अगर आपको पानी कम लगे तो आप ऊपर से पानी डाल सकते हैं। एंड ना हमें ज़्यादा गर्म करना है एंड ना ही ज़्यादा ठंडा रखना है। आप चेक करके देख सकते हैं कि अगर आपकी उंगली नहीं जल रही है तो उतना पानी सही है, हमें ज़्यादा पानी गर्म नहीं करना है। और कम से कम 10 to 50 minute के लिए हमें हमारे नेल पेंट्स को इसके अंदर रखना है एंड then हम हमारी नेल पेंट को बाहर निकाल लेना है। और उसके बाद आप देख सकते हैं कि हमारी नेल पेंट रीयूज़ करने के लिए फिर से रेडी हो चुकी है। इसके लिए हमें सिंपली सबसे पहले कोई भी सूखी नेल पेंट लेनी है और उसको अच्छे से उलटना पलटना है और उसे चारों तरफ से घुमाना है, जिससे कि जो सूखी हुई नेल पेंट है वो चारों तरफ आ जाए। आप जितना हो सके उसे घुमा लें। एंड उसके बाद हमें नेल पेंट रिमूवर थिनर लेना है एंड 1 से 2 ड्रॉप हमें उसमें डालनी है। आप याद रखिए कि आप ज़्यादा थिनर इसमें ना डालें, नहीं तो हमारी जो भी नेल पेंट है वो ज़्यादा थिन हो जाएगी एंड लगाने के लिए काम नहीं आएगी।
एंड थिनर डालने के बाद भी हमें उसी तरीके से फिर से हमें हमारी नेल पेंट को अच्छे से उलटना पलटना है, चारों तरफ से घुमाना है, जिससे कि हमारा जो थिनर है वह चारों तरफ लग जाए एंड जो सूखी नेल पेंट है उसको सही कर सके। एंड अब आप देख सकते हैं कि हमारी जो भी सूखी हुई नेल पेंट थी उसका सही लिक्विड बन चुका है। एंड अब हम हमारी नेल पेंट को रीयूज़ कर सकते हैं। सो अब मैं आपको लगा के बता देती हूँ कि हमारी नेल पेंट सही हो चुकी है। एंड आप देख सकते हैं कि हमारी नेल पेंट फिर से एकदम न्यू लग रही है। आप हमेशा याद रखें कि आप अपनी नेल पेंट को कभी फ्रीज़ में ना रखें, क्योंकि फ्रीज़ में रखने से हमारी नेल पेंट गाढ़ी हो जाती है एंड सूख जाती है एंड फिर हम हमारे नेल पेंट को यूज़ नहीं कर सकते। अगर आप अपनी नेल पेंट को फिर से रीयूज़ करना चाहते हैं तो आप अपनी नेल पेंट को कम से कम पूरे दिन के लिए आप अपने नेल पेंट को कड़ाके की धूप में रखिए, इससे कि आपकी नेल पेंट का जो भी लिक्विड है वह थिन हो जाएगा और आपकी नेल पेंट फिर से रीयूज़ करने के लिए सही हो जाएगी। एंड पांचवा तरीका यही है कि आप जब भी अपनी नेल पेंट को अपने नेल्स पर अप्लाई करें तो याद रखें कि आप अपने नेल पेंट्स को कभी भी खुली ना छोड़ें। एंड याद रखें कि नेल पेंट अप्लाई करते समय आप अपने पंखे को ऑन ना रखें एंड कूलर को भी बंद करके ही अपने नेल पेंट को नेल पर अप्लाई करें। एंड आपको पता होगा कि नेल पेंट में एसीटोन होता है, जो कि हवा के संपर्क में आने से उसमें जो भी एसीटोन होता है वह उड़ जाता है और जिससे हमारी नेल पेंट गाढ़ी हो जाती है एंड हमारी नेल पेंट सूख जाती है। सो याद रखें कि जब भी नेल पेंट अप्लाई करें, फ़ैन, कूलर जो भी चीज़ है उनको बंद करके ही अपने नेल पेंट को अप्लाई करें। नेल पेंट अप्लाई करते समय अपने नेल पेंट को बंद करके रखें या फिर अपनी उंगलियों की सहायता से अपने नेल पेंट को बंद करके रखें। और अगर आपको मेरा ये आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो like, share, comment and subscribe करना ना भूलें। एंड कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको मेरा ये वीडियो कैसा।